नमस्कार, Zee News देख रहे हैं आप। जस्टिस फॉर कुलभूषण, ये है आज का हैशटैग आज भारत के लिए, क्योंकि बड़े फैसले का दिन है। अब से थोड़ी देर के बाद International कोर्ट ऑफ जस्टिस में, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में Kulbhusan Yadav पर फैसला आने वाला है। अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट की 11 जजों की बेंच ये फैसला सुनाएगी। अदालत में भारत का पक्ष काफी मजबूत माना जा रहा है और उम्मीद है कि कोर्ट का आदेश भारत के पक्ष में आएगा और पाकिस्तान का झूठ हार जाएगा। 15 मई को नीदरलैंड्स के द हेग में भारत की दमदार दलीलों पर पाकिस्तान को यह भरोसा देना पड़ा था कि वो फैसले से पहले Kulbhusan Yadav को फांसी पर नहीं लटकाएगा। International कोर्ट ऑफ जस्टिस ने पाकिस्तान के उस प्रस्ताव को भी खारिज कर दिया था जिसमें वो Kulbhusan Yadav के कथित कबूलनामे का वीडियो कोर्ट के सामने रखना चाहता था। पाकिस्तान के इस वीडियो पर भारत लगातार सवाल उठाता रहा है। भारत का कहना है कि इस वीडियो के साथ छेड़छाड़ की गई है और जब अंतर्राष्ट्रीय अदालत ने भी इस वीडियो को सबूत मानने से इनकार कर दिया तो उसके बाद भारत का पक्ष और मजबूत माना जा रहा है। हम आपको ये बता दें कि नीदरलैंड्स के द हेग में मौजूद जी मीडिया रिपोर्टर इस फैसले के बारे में आपको लगातार अपडेट करते रहेंगे। ये फैसला भारतीय समय के मुताबिक दोपहर साढ़े तीन बजे के आसपास आएगा और हम लगातार आप तक इस फैसले से जुड़े एक्सपर्ट्स की राय भी पहुंचा रहे हैं। हमारे साथ स्टूडियो में इस कवरेज के दौरान एक्सपर्ट्स मौजूद रहेंगे, फील्ड में हमारे रिपोर्टर्स मौजूद रहेंगे और इस खबर से जुड़ी हर उस तस्वीर पर आप भरोसा कर सकते हैं। क्रेडिबिलिटी स्टैंडर्ड्स पर वो पूरी तरह खरी उतरती है जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। तो अब से थोड़ी देर के बाद, यानी करीब डेढ़ घंटे के बाद यह फैसला आएगा। आज International कोर्ट में क्या हो सकता है इसकी जानकारी भी आपको दे दें। हो सकता है कि International court of justice Kulbhushan Jadhav की फांसी पर पूरी तरह फिलहाल रोक लगा दे। ऐसा हुआ तो पाकिस्तान को फांसी रोक देनी पड़ेगी। भारतीय वकीलों को जाधव से मिलने की इजाजत मिल सकेगी। Kulbhusan Yadav से राजनयिक भी मिल सकेंगे और जाधव के लिए पाकिस्तान को दोबारा निष्पक्ष सुनवाई करनी पड़ सकती है। लेकिन आपको यह भी बता दें कि ICJ का फैसला मानने के लिए पाकिस्तान बाध्य यानी कि मजबूर नहीं है। यह भी हो सकता है कि International कोर्ट पाकिस्तान की दलीलें मान ले और अगर ऐसा हुआ तो भारतीय वकील जाधव से नहीं मिल पाएंगे, क्योंकि वकीलों के मिलने पर आखिरी फैसला लेने का अधिकार पाकिस्तान के पास है। राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देकर पाकिस्तान कुलभूषण को फांसी भी दे सकता है। यह भी हो सकता है कि ICJ भारत पाकिस्तान को आपस में बात करके मामला सुलझाने के लिए कह दे और ऐसे हालात में कुछ समय के लिए जाधव को राहत मिल सकती है, क्योंकि अगस्त तक जाधव की फांसी पर रोक है। लेकिन इसके लिए पाकिस्तान को भारत के साथ बातचीत का रास्ता अपनाना पड़ेगा। दोनों देशों के बीच कैदियों को लेकर संधि पर बात करनी होगी और यह पूरी तरह से कूटनीतिक संबंधों पर निर्भर करेगा कि ऐसी हालत में जाधव की रिहाई कैसे होगी। और इस पूरे कवरेज के दौरान हमारे साथ अचल मल्होत्रा रहेंगे, पूर्व राजनयिक हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड बीडी मिश्रा रहेंगे, वो रक्षा विशेषज्ञ हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड अमृत कपूर साहब भी डिफेंस एक्सपर्ट हैं। एस टी मुनि हमारे साथ हैं, जाने माने विदेश मामलों के जानकार, अक्सर आप उनको भी टीवी पर देखते हैं, उनके कॉलम्स भी पढ़ते हैं। मेरे सहयोगी कार्तिकेय शर्मा इस वक्त स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं। ब्रह्म प्रकाश दुबे विदेश मंत्रालय से हमारे साथ लाइव रहेंगे। मुंबई में कुलभूषण के घर से अंकुर त्यागी हमारे साथ हैं और उनके अलावा मुंबई से कुलभूषण के कुछ दोस्त भी हमारे साथ होंगे। राकेश त्रिवेदी मेरे सहयोगी उनके पास मौजूद रहेंगे। लेकिन उसके पहले भारत में राजनीतिक सरगर्मी तेज है। आज इस मामले को लेकर जल्दी से आपको सुनवाते हैं क्या बातें हो रही हैं।
ट्रायल ऐसे छिपे रूप से क्यों किया गया, सबूत कुछ उस ट्रायल का नहीं दिया गया। तो ये सारे मामले ऐसे हैं जो गंभीर मामले हैं और हम आशा करते हैं कि जो निर्णय आएगा, जो जजमेंट आएगा, वो भारत के पक्ष में हो।
पाकिस्तान ने ये जरूर दलील पेश की कि ICJ को जुरिडिक्शन नहीं, लेकिन हमारे भारत की तरफ से जो दलील पेश की गई साल्वे जी ने, उसमें उन्होंने कई रेफरेंसेस जजमेंट्स दिखाए कि जिसके आधार पर मुझे पूरी उम्मीद है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय को पूरा अधिकार है और इसका फैसला हमारे पक्ष में आएगा।
एक ऑफिस, सेना ऑफिसर के लिए इंटरनेशनल कोर्ट तक गया। इसीलिए हमारा इस वतन के लिए एक एक सेना का मूल्य कितना है, हम सेना को कितना आदर करते हैं, सेना का साथ कितना है, ये साबित हुआ भारत सरकार का इतना बड़ा स्टेप से।
इंडिया ने एटलीस्ट 16 बार जो है वो पाकिस्तान को लिखा, पाकिस्तान को रिक्वेस्ट किया कि मिस्टर जाधव को काउंसिल सर्विसेज मिलनी चाहिए, लेकिन वो उन्होंने नहीं दी। हर अंडर ट्रायल प्रिजनर को, चाहे वो कोई भी ऑफेंस में वांटेड हो, काउंसिल सर्विस मिलनी चाहिए।
तो हिंदुस्तान ने साफ तौर पे कहा है कि पाकिस्तान को रिस्ट्रेन किया जाए, पाकिस्तान के मिलिट्री कोर्ट की जजमेंट को सेट असाइड किया जाए और कुलभूषण को वो तमाम चीज़ें दी जाएं जिसका वो हकदार है।
आज ऐतिहासिक जीत होगी, आज एक सत्य की जीत होगी।
कार्तिकेय शर्मा, सबसे पहले मैं आप ही से सवाल पूछ रहा हूं, इसके पहले कि मैं एक्सपर्ट्स के पास जाऊं, क्योंकि लगातार आप इस मामले को देख रहे हैं, कवर कर रहे हैं। क्या उम्मीद है आपको?
देखिए, मुझे उम्मीद है कि
एक भारतीय होने के नाते नहीं, लगातार एक कवर करने वाले होने के नाते।
देखिए, भारतीय होने के नाते और कवर होने के नाते मैं इसमें कोई लंबी लकीर नहीं खींचूंगा, क्योंकि वहाँ वहाँ मैं एक हूँ। लेकिन मुझे लगता है कि प्रोविजनल जजमेंट होगा। जो हाग में जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है वो बोलेगा ये प्रोविजनल है, ऑर्डर में हो सकता है वक्त लगे, तब तक आप ये कीजिए, उसमें भारत सरकार को वक्त मिल जाएगा। लेकिन हमको इसको दूसरे परिप्रेक्ष्य में समझना चाहिए। आप बताइए कि आपने जाधव को महीने भर में पकड़ के उसको मौत की सज़ा सुना दी, और वहाँ हाफिज सईद और बाकी जो टेररिस्ट पड़े हुए हैं वो सिविल कोर्ट्स में दस-दस साल से उनके केसेस चल रहे हैं। तो ये पाकिस्तान की डुप्लिसिटी है, ये आप हमको समझना पड़ेगा। केस लीगल पॉइंट्स पे लड़ा जा रहा है, हम मानते हैं, और लीगैलिटी पे ही वहाँ पूरा मतभेद हुआ है। लेकिन पाकिस्तान में जितने टेररिस्ट हैं उन पे कोई मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हुआ। जिनको आपको लटकाना है, जो आपको लगता है कि पाकिस्तान स्टेट के खिलाफ है, उन सबका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट पे होता है। और जो जो हिंदुस्तान में आतंकवाद फैला रहे हैं वो सब सिविल कोर्ट में पड़े हुए हैं, जो कभी घर चले आते हैं या जेल में उनके लिए घर बन जाती है। तो ये पूरा का पूरा मामला पाकिस्तान के दोगलेपन को साफ करता है।
लेकिन एस डी मुनि साहब, भारत और पाकिस्तान के संबंधों में यह दोगलापन तो हमेशा से रहा है ना। हम फिर उम्मीद क्यों कर रहे हैं कि international कोर्ट ऑफ जस्टिस में न्याय मिल जाएगा और पाकिस्तान उसको मान भी लेगा?
नहीं, ये उम्मीद हम नहीं कर रहे हैं, हम प्रयास कर रहे हैं कि पाकिस्तान किसी न किसी सूरत में एक जो सही रास्ता है उसको देखने की कोशिश करे। और यही वजह है कि पहले हमने 16 बार खुद सीधा पाकिस्तान को लिखा कि एक्सेस दें। जाधव साहब की मदर ने माँ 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 ने उन एक अपील दी कि आप उनको एक्सेस दें, मिलने दें, बात करने दें, क्या हुआ है ये पता लगे उसको। और ये सब जब तरीके फेल हो गए तब हम ICJ में गए ये कहने के लिए कि देखिए ये बिल्कुल शैम अदालत में कोर्ट हुआ है जिसमें कि जो पेशी उनकी की गई उसका कोई दम नहीं है, उसके ऊपर कोई आधार नहीं है और एक्सेस हम लोगों को नहीं मिला है, इसीलिए हम लोग international कोर्ट। ये कोई बहुत बड़ी उम्मीद है हमें पाकिस्तान से नहीं है, लेकिन प्रयास है। और अगर आज आज का फैसला पाकिस्तान के खिलाफ जाता है तो ये हमको एक नैतिक बल देगा, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का दबाव पाकिस्तान पर पड़ेगा और पाकिस्तान को ये दस बार सोचना पड़ेगा कि क्या उसको डिफाई करने से लॉन्ग टर्म में पाकिस्तान का कुछ भला होना है या नहीं होगा।
हम्म।
तो इसीलिए इसी नीयत से हम लोग गए हैं, देखें क्या होता है।
अचल साहब, आप कैसे देखते हैं?
आ, बिल्कुल मैं काफ़ी हद तक प्रोफेसर मुनि जी से सहमत हूँ। आपको देखिए रोहित जी, ये जो फैसला है ICJ में जाने का, मुझे लगता है कि बहुत ही आ, कोई आसान फैसला नहीं था भारत सरकार के लिए, क्योंकि ये भारत की नीतियों के विपरीत है पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में। हमने हमेशा यही इस बात पे जोर दिया कि पाकिस्तान के साथ हमारा जो भी समस्या है, जो कोई भी प्रॉब्लम है, हम बायलैटरली उसको सॉल्व करेंगे, हम उसको इंटरनेशनलाइज नहीं होने देना चाहते। और लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान ने कुछ सिचुएशन ऐसी क्रिएट कर दी कि यूँ समझ लीजिए कि भारत सरकार के पास डेस्परेशन में कोई दूसरा रास्ता रह नहीं गया था, क्योंकि ऐसा हो सकता है। सवाल था एक इंसान की ज़िंदगी और मौत का, और एक ऐसे इंसान की ज़िंदगी और मौत का जिसको ज़बरदस्ती फांस के एक झूठा मुकदमा चला के फांसी पर लटकाने की तैयारी की जा रही। अगर भारत ये डेस्परेट स्टेप नहीं लेता तो कोई बड़ी बात नहीं है कि आप अखबारों में पढ़ते कि जाधव को फांसी पर लटका दिया गया। तो इन हालात में भारत ने जो अपनी तरफ से कदम उठा, एक सराहनीय कदम है। इसके लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशंस और रिपरकशंस भी हो सकते हैं। कल को पाकिस्तान इंटरनेशनलाइज करना शुरू हो सकता है हमारे इश्यूज को, बट ये ज़रूरी था। और चूंकि हमारा केस जो मेरिट में स्ट्रांग है, पॉइंट्स हमारे पास स्ट्रांग है, वायलेशन है international नॉर्म्स का, कमिटमेंट्स है पाकिस्तान की वियना कन्वेंशन के अंडर, फिर उसकी वायलेशन ऑफ जो international convention on civil and political rights है उसको डिफेंस की वो नहीं दी गई, हमें काउंसलर एक्सेस नहीं दी गई। इन सब चीज़ों को अगर देखा जाए तो सब्सटेंस और सब्सटेंस और कंटेंट में हमारा केस काफ़ी स्ट्रांग है, लेकिन चूंकि ये कोर्ट इस समय ये नहीं देख रहा कि वो स्पाई था या नहीं, वो टेररिस्ट था या नहीं, और टेक्निकलिटीज़ का जहाँ तक सवाल है, ये एक बड़ा टिकलिश इशू है। तो आज का जो फैसला आने वाला है उस पर कौन सी चीज़ किस पे भारी पड़ती है, ये कोर्ट बहुत ही लीगैलिटीज़ और टेक्निकल इश्यूज़ पे जाएगा।
हम्म।
और पाकिस्तान ने बहुत सारे टेक्निकल इश्यूज़ के, और देखिए उसने बहुत ही चालाकी के साथ सोची समझी स्कीम में इस केस को बनाया। बारह दिन पहले फैसला देने से उसने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के लिए उन्होंने अपनी एक स्टेटमेंट दी और उसने अमेंडमेंट किया जो उनकी ऑब्लिगेशंस हैं जुरिस्डिक्शन को लेके। उन्होंने ये कहा कि हम जो है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जुरिस्डिक्शन को नहीं मानेंगे इन हालात में, और उन हालात में से एक नेशनल सिक्योरिटी को जोड़ दिया उन्होंने सिर्फ बारह दिन पहले।
हम्म। हम्म।
ये पूरी की पूरी जो है एक आप समझ लीजिए कि एक सोची समझी स्कीम के अंडर पाकिस्तान चल रहा है, क्योंकि हम काफ़ी हद तक सफल हो चुके हैं और पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी में ये इस बात को कोई इनकार नहीं करता कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट स्टेट है, और उसको काउंटर एक्सेप्ट नहीं करता, लेकिन इनकार भी नहीं करता।
हम्म। सर इनकार नहीं करता, लेकिन एक्सेप्ट भी तो नहीं करता खुल के।
मैंने जानबूझ के ये वर्ड यूज किया, इनकार नहीं करता, नुआंसिकल है, और नहीं करता उसके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट हैं या उनकी अपनी कंपल्शंस हैं।
हम्म। ठीक है।
मैं जो कहना चाहता था कि हम उस चीज़ को काउंटर करने के लिए, और जब से हमने बलूचिस्तान को छेड़खानी शुरू करी है, तो उस चीज़ को काउंटर करने के लिए और भारत को प्रोजेक्ट करने के लिए इंटरनेशनली कि भारत एक टेरर एक स्टेट है जो स्टेट स्पॉन्सर कर रही है बलूचिस्तान में आतंकवाद को, तो उसने ये पूरा प्रचंड you know शुरू से लेकर अब तक झड़ा, एक पकड़ा एक इनोसेंट आदमी को, उसको जासूसी के उसके ऊपर आरोप लगाए, झूठे सच्चे कागज़ बनाए, और उन्होंने और फांसी की सजा सुना दी और एंटिसिपेट किया कि शायद हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चले जाएंगे, तो बारह दिन पहले जाके उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी का उसके अंदर एक फंदा डाल दिया।
हम्म हम्म। ठीक है।
तो आज फैसला जो होगा वो अब अगर टेक्निकलिटीज़ पे हुआ तो I keep my fingers crossed, अगर मेरिट पे हुआ तो ज़रूर हमारे हक में जाएगा।
फैसला फैसला किसी के भी पक्ष में हो, तनाव बढ़ेगा दोनों देशों के बीच फिर से एक बार। मानते हैं आप इस बात को?
मैं दो चीज़ें बताना चाहूँगा। 16 मई को एक कॉन्क्लेव था सुदर्शन टीवी का, उसमें बासित आए थे हाई कमिश्नर, और यह हाई कमिश्नर से तमाम सवाल हुए। तो जो एंकर थे सुरेश चौहान के, उन्होंने एक डायरेक्ट क्वेश्चन उनसे पूछा और उनसे यह कहा कि क्या जाधव, Kulbhusan Yadav यह जिंदा है?
हम्म।
और अगर ये जिंदा हैं तो इनको आप टेलीविज़न पर क्यों नहीं दिखा रहे हैं?
हम्म।
आपने जो काउंसलर एक्सेस है वो तो डिनाई कर दिया।
हम्म।
तो बासित ने कहा हंड्रेड परसेंट जिंदा है और कोई उनसे उम्मीद और किसी आंसर की थी नहीं।
हम्म। हम्म।
तो जब ये पूछा गया कि आप उनको टेलीविज़न पर क्यों नहीं दिखा रहे हैं जिससे कि हमको कंफर्म हो जाए, बोले कि उनको तो अपील करने का वहाँ पर मौका है, अगर अपील करेंगे तो होगा।
हम्म।
तो उन्होंने ये कहा कि क्या इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जो मुकदमा चल रहा है वहाँ से वो छोड़े जाएंगे?
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि भाई ये तो हम नहीं बता सकते, उन बड़ी पेचीदगियाँ बड़ी पेचीदगियाँ हैं।
ठीक है।
उन्होंने ये कहा। <clears throat> पहली बात तो यह है कि इरादे उनके साफ हैं कि हम जो चाहेंगे वो करेंगे, जिस तरीके चाहेंगे उस तरीके से करेंगे, और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस वो अपनी जगह पर काम कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान अपनी जगह पर करेगा। और दूसरा मैं ये बताना चाहता हूँ कि ऐसे कई केसेस हुए हैं, अभी अखबार में आप पढ़िए, ला ग्रैंड केस है between Germany and United States, दूसरा है Avena case between Mexico and United States, जिसमें इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले के बावजूद इन देशों ने जो काम किया वो काउंटर था, वो अगेंस्ट था।
ठीक है। हम्म।
तो ये जो उम्मीद है हमको, जो हम हमारा केस है, ये भी आ, किस तरीके से पाकिस्तान ट्रीट करता है, ये प्राइमरी है। और दूसरा बात यह है कि जो बाइलैटरल एग्रीमेंट है हमारा मई 2008 का, जो उसमें क्लॉज सिक्स है, उस क्लॉज सिक्स में कुछ ऐसी पेचीदगियां हैं जिसको पाकिस्तान इस्तेमाल कर सकता है कि भाई ये इसमें तो हमारा है।
हम्म।
और जो क्लॉज अभी सिक्योरिटी के बारे में जोड़ा है, उन्होंने कहा कि वो तो टेररिस्ट था, वो तो वहाँ बलूचिस्तान में प्रॉब्लम कर रहा था, तो इसको तो हम अलग तरीके से ट्रीट करेंगे। और यह बासित ने कहा कि हमारे यहाँ जो आर्मी की कोर्ट है वो डिसाइड किए हुए है, उनका ये उनके जुरिस्डिक्शन में है।
ठीक है, कुछ कह रहे हैं आप?
देखिए, पाकिस्तान चाहे तो कुछ भी कर सकता है, लेकिन अभी जो सैटरडे को एक रिपोर्ट आई थी United Nations of Committee of Torture की, उसमें बड़े साफ शब्दों में रोहित बोला गया था कि पाकिस्तान जो आतंकवाद के केसेस हैं उनको वो सिविल कोर्ट्स में क्यों नहीं ले जाता, उनको मिलिट्री कोर्ट्स में क्यों ट्राई कर रहा है। ये यूनाइटेड नेशंस की कमेटी ऑफ टॉर्चर की रिपोर्ट है, सार्वजनिक रिपोर्ट है, सबके सामने है। तो जाधव को पहले बताया नहीं कि कहाँ उसको ट्राई किया गया, चार्जशीट नहीं दी गई, जजमेंट की कॉपी नहीं है, माँ बाप को वीज़ा नहीं है, सोलह बार काउंसलर एक्सेस नहीं है, और जाधव को बोलने नहीं दे रहे क्योंकि सच सामने आ जाएगा कि आदमी अगुआ हुआ है।
लेकिन हकीकत ये भी है कि पाकिस्तान वर्ल्ड की पांच टॉप एग्जीक्यूशनर कंट्रीज में आता है।
हम्म।
पांच ऐसी कंट्रीज हैं पूरे वर्ल्ड में जो इस चीज़ के लिए बदनाम है, एग्जीक्यूशंस के लिए।
नहीं, ये शायद टॉप पर, इन पांचों में भी शायद टॉप पर ही हो सकता है।
शायद टॉप पे है या नहीं वो तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये बड़े अफसोस की बात है ये।
एस एस डी मुनि सर, इस समय हमारा आदमी उनके पास है। हिंदुस्तान का तनाव सबसे बड़ा इस वक्त यह है कि आपका आदमी उसके पास है और सारी बातें इस चीज़ के खिलाफ जाती हैं कि आप पाकिस्तान से कोई भी पॉजिटिव उम्मीद करें। तो ऐसी स्थिति में हम क्या ये मान लें कि हम ये लड़ाई दुनिया को दिखाने के लिए लड़ रहे हैं बस?
नहीं, दुनिया को दिखाने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन किसके लिए लड़ रहे हैं?
एक जो हमारा केस है उसके दो आधार हैं। एक तो ये है कि कॉन्सुलर एक्सेस दिया जाए जो वियना कन्वेंशन के अंडर आता है, international लॉ के अंडर आता है। दूसरा उससे भी बड़ा केस ये है कि ह्यूमैनिटेरियन एक्सेस दिया जाए कि किस तरह से आप जैसा कहा कि झूठ मूठ की अदालत चलाकर आप किसी को फांसी दे देंगे, कैसे दे देंगे?
हम्म।
जो स्पाइस है उनको लिए, उनके लिए फांसी का कोई प्रोविज़न नहीं है किसी भी अदालत में।
हम्म।
तो इस तरह की जो बात की जा रही है वो उसको रोकने का प्रयास है। देखिए, जैसा मैंने पहले कहा कि कोई भी देश के जब हित उसमें इन्वॉल्व होते हैं तो ये जानते हैं कि कई जो हमारे दो, दोस्त नहीं हैं, जो दुश्मन की तरह हमको देखते हैं, वो हमारी बात नहीं मानेंगे।
हम्म।
तो आप कहाँ जाएंगे? अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के पास जाएंगे और दूसरे जो आपके साधन हैं उनको इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे। तो वही भारत का प्रयास है। और मैं ये मानता हूँ कि अगर मान लीजिए ये केस आज भारत के हक में जाता है तो वो एक भयंकर रूप से अंतर्राष्ट्रीय दबाव पाकिस्तान पर बनाएगा। उसके अलावा सारी, उसके अलावा हम लोग यूएनएससी में भी जा सकते हैं।
हम्म।
मान लिया कि वहाँ चीन हो सकता है उसमें वीटो लगाए, लेकिन मुद्दा तो डिस्कस होगा ना जब वीटो लगाने से पहले भी, और उसमें ये पता लगेगा कि कौन देश कहाँ खड़ा है।
हम्म। हम्म।
तो जो मान्यताएं हैं इस इस सारे विश्व के संरचना को चलाने की, जो इसका स्ट्रक्चर है, ढांचा है, स्ट्रेटेजिक रिलेशंस है, उनमें पता लगेगा कौन कहाँ खड़ा है।